दोस्तों कई बार इगल के आखो पर ये चमड़े के डखकन लगाये जाते हैं लेकिन आखिर लोग इनके आखो पर ये डखकन क्यों लगाते हैं दरसल जब इगल का हैल हो जाता है और इसको ट्रिट्मेंट किया जाता है उस समय इगल काफी ज़ादा ग्रेसू हो जाता है और